Hello students, class twelfth का जो चैप्टर 13 है 3D, मैं बात कर रहा हूँ elements of mathematics foundation book की, उसकी एक्सरसाइज 13.6 जिसमें हम पढ़ रहे थे प्लेन, तो इसका लेक्चर फर्स्ट हमने कंप्लीट कर लिया था। आज के इस वीडियो सेगमेंट में जो लेक्चर सेकंड हम करने वाले हैं उसमें क्वेश्चन सिक्स टू ट्वेल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
वीडियो की भावनाओं में खोने से पहले वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ इसे शेयर भी कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। Reduce the equation of the plane x minus two y plus two z equal six. ये आपको प्लेन का इक्वेशन रखा है और इस इक्वेशन को किस में रिड्यूस करना है, to the normal form. Okay, इस प्लेन को नॉर्मल फॉर्म में हमको कन्वर्ट करना है। नॉर्मल फॉर्म कौन सा, ध्यान करो, L x plus M y plus N z equal P वाले फॉर्मेट में इसको कन्वर्ट करना है। ठीक है, अब आप बोलोगे सर ये वैसा ही तो कुछ है, एक्स वाई जेड आ रहा है, इधर भी कांस्टेंट आ रहा है, लेकिन यहाँ पे जो हमको इक्वेशन दे रखा है वो कार्टेशियन इक्वेशन, इसने बोल नहीं रखा कि ये नॉर्मल फॉर्मेट में है, नहीं बोल रखा, कन्वर्ट करवा रहा है, इसका मतलब ये कार्टेशियन फॉर्मेट में है। तो यहाँ पे जो एक्स वाई जेड के जो आप कोफिशिएंट्स देख रहे हैं ना, ये क्या है, इस प्लेन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, यानी नॉर्मल हम बोले उसको, ठीक है, तो उस नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज हैं वन माइनस टू और टू। हमको क्या चाहिए इन रेशियोज की जगह, इनकी जगह हमको एल एम एन यानी डायरेक्शन कोसाइंस चाहिए। ठीक है, ओके, आगे क्या कह रहे हैं, and hence find the length of perpendicular from origin to the plane. Origin से इस प्लेन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस फाइंड करनी है। ठीक है, तो इक्वल जो पी आएगा, कांस्टेंट आएगा, वो ओरिजिन से डिस्टेंस हो जाएगी। मतलब यहां तक हमको करना क्या है, मेनली हमको इस पार्ट में यहां तक, सेकंड वाले पार्ट तक नॉर्मल फॉर्मेट में इस इक्वेशन को कन्वर्ट करना है। ठीक है, आगे क्या कह रहे हैं, also find the direction cosines. अरे वही तो बोल रहे हैं ये, एल एम एन की वैल्यू पूछ रहा है ये। ठीक है, तो जब हम L x plus M y plus N z equal P format में इस इक्वेशन को कन्वर्ट कर देंगे तो उसके बाद एक्स वाई जेड के कोफिशिएंट्स जो आएंगे वो क्या बन जाएंगे, वो डायरेक्शन कोसाइन बन जाएंगे, और इक्वल जो पी आएगा वो क्या आएगा, ओरिजिन से उस प्लेन की परपेंडिकुलर डिस्टेंस आ जाएगी। ठीक है, यानी मेनली हमको वही करना है, वही मतलब L x plus M y plus N z equal D equal P format हमको क्रिएट करना है। ठीक है, तो उसके लिए क्या करें, ये हमको पता है ए बी सी है, जो इसका नॉर्मल है उसके डायरेक्शन कोसाइंस हैं। ठीक है, ओके, तो सॉरी डायरेक्शन रेशियोज हैं ए बी सी, तो उन डायरेक्शन रेशियोज से डायरेक्शन कोसाइन में कन्वर्ट उनको कैसे किया जाए, तो ये तो हम अच्छे से जानते हैं कि इनमें डिवाइड कर देंगे root A square plus B square plus C square से कंप्लीट इक्वेशन में डिवाइड करना हमको, ठीक है। तो एक बार मैं इस इक्वेशन को लिख लेता हूँ, x minus two y plus two z equal six, ये इक्वेशन फर्स्ट मैंने बोल दिया इसको, ठीक है। अब कंप्लीट इक्वेशन में डिवाइड कर दो, किससे, जो root A square plus B square plus C square आएंगे उनसे। एक बार लिख लो आप यहाँ पे डायरेक्शन रेशियोज दिखा दो इसको, क्या क्या है। ए की वैल्यू क्या है यहाँ पे वन, बी की वैल्यू क्या है यहाँ पे माइनस टू, और सी की वैल्यू क्या है प्लस टू है, ठीक है। Root A square plus B square plus C square क्या आएगा, मेरे को दिखाई दे रहा है कि ये थ्री आएगा, दो का चार, चार आठ और एक नौ, यानी तीन बन रहा है, ठीक है। ओके, तो तीन से कंप्लीट इक्वेशन को डिवाइड कर दो, यानी one upon three x minus two upon three y plus two upon three z equal six upon three, यानी टू, ठीक है। अच्छा, ये जो इक्वेशन आया ये कौन सा फॉर्म है, ये नॉर्मल फॉर्म में हमने इक्वेशन रिड्यूस कर दिया, इस इक्वेशन को नॉर्मल फॉर्म में हमने लिख दिया, ठीक है। अच्छा, एक पार्ट हो गया। अब दूसरे में क्या कह रहा है, परपेंडिकुलर डिस्टेंस फ्रॉम ओरिजिन, तो ओरिजिन से जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है ये वाली है ना, तो वो डिस्टेंस भी हमने फाइंड कर ली, कितनी, टू। और तीसरे पार्ट में क्या कह रहा था, डायरेक्शन कोसाइंस, तो ये एक्स वाई जेड के जो कोफिशिएंट्स आप देख रहे हैं ये एल एम और एन होते हैं, ठीक है। एल क्या है वन अपॉन थ्री, एम क्या है माइनस टू अपॉन थ्री, और यहाँ पे एन क्या है प्लस टू अपॉन थ्री, ठीक है। तो एक पार्ट ये हो गया, एक पार्ट ये हो गया और एक पार्ट ये हो गया, ये तीनों इसके आंसर है, ठीक है। ये इक्वेशन, ये डिस्टेंस और ये एल एम एन की वैल्यू। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को, find the coordinates of the foot of perpendicular drawn from the origin to the plane this. ये जो प्लेन आपको रखा है ये वाला प्लेन, ठीक है, इसका इक्वेशन आपको मिल रहा है और वो इक्वेशन है आपके पास two x minus three y plus four z minus six equal zero, ठीक है। अब ये कह रहा है कि इस प्लेन पर फुट ऑफ परपेंडिकुलर फाइंड करो। ये मैंने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया कहां से, ओरिजिन से, यानी ये मेरे पास जो पॉइंट है वो पॉइंट मान लो ओ पॉइंट है, ठीक है। तो इसको मैं पॉइंट ओ बोल देता हूं और इसके कोऑर्डिनेट क्या है जीरो कोमा जीरो कोमा जीरो, ठीक है। ओके, इस पॉइंट से परपेंडिकुलर ड्रॉप किया गया है, तो ये जो फुट ऑफ परपेंडिकुलर है इसको मैं एम बोल देता हूं, ठीक है, और एम के कोऑर्डिनेट हमको फाइंड करने हैं, ठीक है।
ओके, ये जो एम पॉइंट है ये इस प्लेन पे लाई कर रहा है, तो इस प्लेन के इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। तो ये जो एम आपके पास है इसके कोऑर्डिनेट में x comma y comma z let कर लेता हूं, ठीक है, ओके। और ये क्या है, रेड लाइन आप देख रहे हैं, ये इस प्लेन का नॉर्मल है, ठीक है, ओके, जो कि इस पे परपेंडिकुलर होता है। तो ये दोनों परपेंडिकुलर लाइन है जो कि इस प्लेन पे है, ठीक है। तो सेम ऑब्जेक्ट पे दो लाइन परपेंडिकुलर होने का मतलब क्या है, ये दोनों पैरेलल हैं, ठीक है। तो ये जो हमको नॉर्मल मिल रहा है, तो मैं बात करूं अगर नॉर्मल वेक्टर की, एन वेक्टर, तो वो क्या आएगा मेरे पास, एक्स वाई जेड के जो कोफिशिएंट्स हैं उनके साथ आई जे के अप्लाई कर दें, यानी two i cap minus three j cap plus four k cap, ठीक है। यहाँ पे टू माइनस थ्री और फोर, ये क्या है, plus four, two minus three plus four, ये क्या है, ये इस नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज हैं, ठीक है, यानी ए बी सी मेरे पास आ गए हैं। तो ये आप देख रहे हैं ओ एम, ओ एम क्या है, ये भी एक लाइन है, ओके, और ये इसके पैरेलल है, ठीक है। तो अगर मैं वेक्टर फॉर्मेट की बात करूं तो इन दोनों के डायरेक्शन रेशियो सेम होंगे, क्योंकि ये दो लाइनें पैरेलल है, दो वेक्टर अगर पैरेलल होते हैं तो उनके डायरेक्शन रेशियो सेम होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। तो ओ एम के जो डायरेक्शन रेशियोज हैं वो भी मेरे को क्या मिलेंगे, टू माइनस थ्री एंड फोर, ठीक है। अच्छा, अब आप देख रहे होंगे ये जो ओ एम है ये क्या है, ये एक स्ट्रेट लाइन ही तो है। तो 3D में लाइन का इक्वेशन हम कार्टेशियन फॉर्म में क्या लिखते हैं, x minus x one upon a, इस टाइप से ना। तो पासिंग पॉइंट इसको मैं फिक्स कर देता हूं, ठीक है। तो x minus zero upon a, a क्या है यहाँ पे टू, ए को मैं टू क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि इसके जो डायरेक्शन रेशियोज हैं वो वही हैं जो इसके डायरेक्शन रेशियोज है, क्योंकि दोनों लाइनें पैरेलल थी, तो वो यहाँ पे टू माइनस थ्री और फोर है, तो मैंने लिखा upon two equal y minus y one, y one क्या है यहाँ पे जीरो अपॉन बी, बी क्या है minus three, equal z minus z one, वो भी क्या है, वो भी जीरो है, अपॉन सी, सी क्या है यहाँ पे फोर, ठीक है, ओके। अब m के कोऑर्डिनेट मेरे को फाइंड करने हैं, है ना, तो उसके लिए मैं क्या करूं, इक्वल लैम्डा लेट कर लेता हूं। तो यहाँ पे x के, y के और z के जो कोऑर्डिनेट आएंगे, जो वैल्यूज आएंगी, वो लैम्डा फॉर्मेट में क्या मिलेंगी, जो m पॉइंट है, जो m पॉइंट है तो फुट ऑफ परपेंडिकुलर, इसके कोऑर्डिनेट लैम्डा फॉर्मेट में मेरे को मिल रहे हैं टू लैम्डा, मतलब इनको इससे मल्टीप्लाई कर रहा हूं। Y की वैल्यू फाइंड करूंगा तो माइनस थ्री लैम्डा हो जाएगा, तो y कोऑर्डिनेट क्या है माइनस थ्री लैम्डा और z कोऑर्डिनेट क्या आया फोर लैम्डा, ठीक है। अब ये जो m पॉइंट है ये इस प्लेन पे लाई कर रहा है, तो यहां पे मैं लिख देता हूं प्लेन का इक्वेशन फर्स्ट मान लेंगे उसको, minus three y plus four z minus six equal zero, इसको मैंने फर्स्ट इक्वेशन बोल दिया, ठीक है। ये जो m पॉइंट है ये इक्वेशन फर्स्ट पे लाई कर रहा है, इक्वेशन फर्स्ट मतलब इस प्लेन पे लाई कर रहा है, तो इसके इक्वेशन को सेटिस्फाई करेगा, ठीक है। ये चीज आपको लिखनी है, since m lie on plane वन, ठीक है। तो ये जो कोऑर्डिनेट है ये इसमें सेटिस्फाई करवाओ, ठीक है। तो x, y और z की वैल्यू ये सब्सटीट्यूट कर दो फर्स्ट में, तो क्या मिलेगा, two, two lambda into two यानी four lambda minus three into minus three plus three, three जा नाइन लैम्डा, और फोर जेड, जेड की वैल्यू क्या है फोर लैम्डा, तो four lambda into four sixteen lambda, minus six इधर आएगा तो प्लस सिक्स, इनको प्लस करो बीस उनतीस ट्वेंटी नाइन, तो लैम्डा की वैल्यू क्या आ रही है सिक्स अपॉन ट्वेंटी नाइन। ये तो मेरे को लैम्डा की वैल्यू मिली है। अगर इस लैम्डा की वैल्यू को मैं यहाँ पे, यहाँ पे और यहाँ पे सब्सटीट्यूट करूंगा तो एम के कोऑर्डिनेट आ जाएंगे और वही मेरे को फाइंड करने थे। हेंस फुट ऑफ परपेंडिकुलर यानी एम क्या आएगा मेरे पास टू इंटू लैम्डा, तो two into six upon twenty nine, twelve upon twenty nine comma minus three into lambda ये वैल्यू, तो माइनस थ्री को इससे मल्टीप्लाई करो minus eighteen upon twenty nine, और जेड कोऑर्डिनेट क्या आएगा four into six twenty four upon twenty nine. Foot of perpendicular हमने फाइंड कर ली, ये इसका आंसर। तो अब देखते हैं question number eight, find the vector and Cartesian equations of plane which passes through. Passing point आपको दे दिया, ठीक है, मतलब प्लेन पर लाई करने वाला पॉइंट आपको दे दिया गया है, ए पॉइंट जिसको हम बोल रहे थे। लेकिन पहले वेक्टर फॉर्मेट की बात करें तो इसके मैं पोजीशन वेक्टर लिखूं, अगर ए के अगर मैं पोजीशन वेक्टर लिखूं तो वो क्या मिलेंगे मेरे को, five I cap minus, sorry plus है, plus two J cap minus four K cap, ठीक है। पासिंग पॉइंट के पोजीशन वेक्टर मैंने लिख लिए। अच्छा, अब आगे क्या कह रहे हैं, and perpendicular to the line with direction ratios, यानी नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज आपको मिल चुके हैं टू थ्री माइनस वन, ठीक है। तो नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियो आपके पास है तो मैं एन वेक्टर फाइंड कर पाऊंगा। क्या आएगा, इनके साथ आई जे के अप्लाई कर दो, ठीक है, जो डी आर्स हैं आपके पास उनके साथ आई जे के अप्लाई करो, two I plus three J cap minus K cap, ठीक है। वेक्टर फॉर्मेट में लाइन का, सॉरी प्लेन का इक्वेशन क्या होता है वेक्टर फॉर्मेट में, तो वो आया था हमारे पास आर माइनस जो पासिंग पॉइंट है उसके पोजीशन वेक्टर यानी ए, वेक्टर ए, इसका डॉट प्रोडक्ट हमने लिया था किसके साथ, इसका जो नॉर्मल था यानी एन है यहाँ पे, ठीक है, वेक्टर एन, ओके, और इक्वल जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे आर माइनस ए क्या है हमारे पास, ए है हमारे पास five I cap plus two J cap minus four K cap, इसका डॉट प्रोडक्ट करना है वेक्टर एन के साथ, और एन क्या है आपके पास two I cap plus three J cap minus K cap equal zero, ठीक है।
ओके, तो ये तो वेक्टर फॉर्मेट में लाइन इसका प्लेन का इक्वेशन आया है। बात करें कार्टेशियन की, कार्टेशियन फॉर्म के लिए क्या करना होता है, जो आपके पास वेक्टर फॉर्मेट है, ठीक है, उसमें r को x i plus y j plus z k से रिप्लेस कर दो, ठीक है। तो क्या आएगा, x i cap plus y j cap plus z k cap, और r की वैल्यू मैंने सब्सटीट्यूट की है minus five i cap plus two j cap minus four k cap, इसका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ, n के साथ, इस वाले के साथ। तो यहाँ पे लिखा मैंने two i cap plus three j cap minus k cap equal zero, ठीक है। अब इनको सोल्व करते हैं। तो यहाँ पे अगर पहले मैं माइनस करूँ तो माइनस करने पे क्या मिलेगा मेरे को, आई के साथ x minus five, x minus five i cap plus y minus two j cap plus z minus minus plus four k cap, और इसका dot product two i plus three j minus k cap इसके साथ इक्वल जीरो। तो क्या मिलेगा, I डॉट आई वन, तो x माइनस फाइव को टू से मल्टीप्लाई करो तो कितना आएगा, two x minus ten, y minus two को थ्री से करो तो आपको मिलेगा three y minus six, z plus four को माइनस के साथ मल्टीप्लाई करो तो इस प्लस के बजाय माइनस मिलेगा, ठीक है, माइनस वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो minus z minus four equal zero. अब इसको थोड़ा सिंपलेस्ट फॉर्म में लिख दो, यानी two x plus three y minus z और माइनस ट्वेंटी हो गया, इधर आएगा तो प्लस ट्वेंटी। तो ये इक्वेशन कार्टेशियन फॉर्मेट में आ गया और ये वाला इक्वेशन वेक्टर फॉर्म में प्लेन का इक्वेशन है। तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन को। Find the vector and Cartesian equations of the plane which passes through the point two three five and perpendicular to the vector this. Same पिछले क्वेश्चन की तरह ही है ये भी, ठीक है। तो पासिंग पॉइंट आपके पास है, उसके कोऑर्डिनेट है, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं इसका पोजीशन वेक्टर लिखता हूँ, जो पासिंग पॉइंट है उसका position vector A, vector A वो क्या है आपके पास, two i cap plus three j cap, इनके साथ आई जे के अप्लाई करने हैं, प्लस फाइव के कैप और परपेंडिकुलर टू वेक्टर दिस, ठीक है। तो यहाँ पे एन क्या बनेगा, वेक्टर एन, ये आपको रखा है two i cap minus j cap plus six k cap, ठीक है। अच्छा, वेक्टर फॉर्म की अगर मैं बात करूं Vector form of plane, ठीक है, तो वो क्या था, vector r minus vector a, इसका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ, एन के साथ, इक्वल जीरो, ठीक है। यहाँ पे आप वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो तो आपको मिलेगा r minus vector a two i cap plus three j cap plus five k cap और इसका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ, वेक्टर एन के साथ, और वेक्टर एन क्या है आपके पास, two i cap minus j cap plus six k cap. या तो आप पिछले पार्ट की तरह यहाँ पे छोड़ सकते हो एट्थ क्वेश्चन की तरह वेक्टर फॉर्मेट में, या फिर आप इसको सिंप्लीफाई कर लो। तो ये जो है इसका डॉट प्रोडक्ट पहले मैं आर के साथ ले रहा हूं, तो क्या लिखूं, r dot two i cap minus j cap plus six k cap, ठीक है। फिर माइनस माइनस इसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो एक स्केलर क्वांटिटी आएगी, ठीक है। वो आएगी क्या, वो मैं यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देता हूँ, टू इंटू टू फोर और माइनस थ्री और सिक्स फाइव ज़ा थर्टी इक्वल जीरो। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिख देते हैं, r dot two i cap minus j cap plus six k cap, और ये कितना आएगा, ये थर्टी वन नेगेटिव है, इधर आएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन हमको मिल गया वेक्टर फॉर्म में उस प्लेन का इक्वेशन। बात करें कार्टेशियन फॉर्म की, तो कार्टेशियन फॉर्म के लिए क्या करते हैं, जो हमारे को वेक्टर फॉर्मेट में इक्वेशन मिला है उसमें r के बदले x i plus y j plus z k value put कर देते हैं r की, ठीक है। तो क्या मिलेगा आपके, आपको x i cap plus y j cap plus z k cap, इसका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ, ये वाला टू आई कैप जो वेक्टर वाला था इसमें कुछ नहीं करना, बस आर की वैल्यू ये सब्सटीट्यूट करनी है, बाकी एज इट इज लिख दो और इसको सोल्व कर लो। आपको इक्वेशन जो भी मिलेगा वो कार्टेशियन फॉर्मेट में प्लेन का इक्वेशन आएगा। तो आएगा क्या, आई डॉट आई वन हो गया तो टू एक्स माइनस वाई और plus six z equal thirty one, ये कार्टेशियन फॉर्मेट में प्लेन का इक्वेशन आ गया।
तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर टेंथ, इसके तीन पार्ट है। फर्स्ट पार्ट को देखते पहले, find the equation of a plane passing through the point. Passing point आपको दे दिया, ठीक है, यानी प्लेन में लाई करने वाला पॉइंट आपके पास है, okay, and which is perpendicular, ये जो प्लेन है ना ये परपेंडिकुलर है किस पे, to the line determined by these two points A and B, ठीक है, ए और बी को ज्वाइन करने वाली जो भी लाइन है उस पे परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो ए बी के मैं डायरेक्शन रेशियोज अगर निकाल लूं तो वो इस प्लेन का नॉर्मल की डायरेक्शन में एक वेक्टर होगा, ठीक है। तो ए बी के मैं डायरेक्शन रेशियोज निकाल लेता हूं, direction ratios of line A B, A और बी को ज्वाइन करने वाली लाइन के बारे में बोल रहे हैं ना, तो वो क्या आएंगे,
X two minus x one वाला फॉर्मेट अप्लाई करो तो क्या आएगा, two minus four minus two और minus three minus three minus six और सिक्स प्लस टू हो जाएगा तो एट, ठीक है, ओके। इसका मतलब वेक्टर एन हमको मिल चुका है। इसके साथ आई जे के अप्लाई करो, यानी minus two i cap minus six j cap और प्लस एट के कैप, ठीक है। अच्छा, और क्या चाहिए, पासिंग पॉइंट है आपके पास, उसके position vector suppose vector A से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है, तो वो क्या दे रखी है आपको, three i cap minus j cap plus two k cap. इसने बोला नहीं कार्टेशियन चाहिए या फिर वेक्टर चाहिए, आप कोई भी फॉर्मेट में लिख सकते हो प्लेन का इक्वेशन, मैं दोनों में ही बता देता हूं, ठीक है। आर है आपके पास, सॉरी एन है आपके पास, ए है आपके पास, तो होता क्या है वेक्टर फॉर्मेट में लिख देता हूं मैं यहाँ पे, vector form of plane R minus A dot N equal zero, ठीक है। तो यहां पे r माइनस वेक्टर ए क्या है, three i cap minus j cap plus two k cap, ठीक है। इसका डॉट प्रोडक्ट करना है, किसके साथ करना है, एन के साथ, यानी minus two i cap minus six j cap और प्लस एट के कैप के साथ इक्वल जीरो। अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके आप लिख सकते हो, इसका डॉट प्रोडक्ट आर के साथ करेंगे तो आएगा वेक्टर आर डॉट लास्ट वाला minus two i cap minus six j cap plus eight k cap, ठीक है, और माइनस माइनस इसका इस वेक्टर के साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो स्केलर क्वांटिटी क्या आएगी, माइनस सिक्स प्लस सिक्स और प्लस सिक्सटीन इक्वल जीरो। ओके, तो ये कितना आ गया, ये तो कैंसिल हो गया, बचा क्या सिक्सटीन प्लस का सिक्सटीन, इधर है माइनस सिक्सटीन है, है ना, इधर आएगा तो प्लस सिक्सटीन हो जाएगा। तो R dot minus two i cap minus six j cap और प्लस एट के कैप, इधर आएगा तो प्लस सिक्सटीन। ओके, यहां से टू कॉमन आ रहा है तो टू कॉमन लेके डिवाइड कर दो, यानी R vector dot minus i cap minus three j cap plus four k cap equal eight, ठीक है। ये तो वेक्टर फॉर्म है। अगर मैं बात करूं कार्टेशियन फॉर्म की, तो कार्टेशियन के लिए क्या करना होगा, इसको आर को x i plus y j plus z k से रिप्लेस कर दो, तो उसका डॉट प्रोडक्ट इस वेक्टर के साथ लोगे तो क्या आएगा, minus x minus three y, मतलब आई जे के को एक्स वाई जेड में कन्वर्ट कर दो, ठीक है, और प्लस फोर जेड इक्वल एट। चाहो तो आप इनको ट्रांसफर करके एट की तरफ ले जा सकते हो। तो क्या बनेगा equation, x plus three y minus four z plus eight equal zero. ये कार्टेशियन में इक्वेशन आ गया और ये वेक्टर फॉर्म में प्लेन का इक्वेशन है। तो अब देखते हैं टेंथ का second part, find the equation in Cartesian form. अब की बार वेक्टर फॉर्म हमको नहीं चाहिए, ठीक है। Of a line passing through the point this, okay ये पासिंग पॉइंट है आपके पास, चलो इसको लिख लो पासिंग पॉइंट। अरे ये क्या हो गया, ओके पासिंग पॉइंट उसको मैं ए से डिनोट कर लेता हूं, ठीक है। ये जो पॉइंट है, ये जो कोऑर्डिनेट है पॉइंट ए की कोऑर्डिनेट है, मतलब पॉइंट ए से ये प्लेन पास हो रहा है, या फिर आप इसको बोल सकते हो ये जो पॉइंट ए है ये उस प्लेन में जिसका इक्वेशन हम फाइंड करना चाह रहे हैं, ठीक है। And normal to the line joining these two points, okay इन दो पॉइंट को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है, ठीक है, वो उस प्लेन का नॉर्मल बने, ओके। तो नॉर्मल के डायरेक्शन रेशियोज निकाल लो, ठीक है, direction ratios of normal to plane of normal, चलो इतना काफी है। वो क्या आएंगे, दो पॉइंट आपको देखे ना, तो x2 two minus x one वाला फंडा अप्लाई करो, तो क्या आएगा two minus three minus one, और b क्या आएगा minus one minus four minus five, और c क्या आएगा फाइव प्लस वन सिक्स, ठीक है। तो ए बी सी आपके पास आ गए। हमको कार्टेशियन इक्वेशन चाहिए, ठीक है, कार्टेशियन फॉर्म में, कार्टेशियन Equation of plane. तो कार्टेशियन इक्वेशन क्या आई थी, एक पासिंग पॉइंट है आपके पास और डायरेक्शन रेशियोज है नॉर्मल के, तो हमने फाइंड किया था a into x minus x one plus b into y minus y one plus c into z minus z one equal zero. ये इक्वेशन हमको मिला था, ठीक है, कार्टेशियन में। तो यहाँ पे वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो, ए बी सी है आपके पास और x one y one z one वो भी है आपके पास, ठीक है। तो क्या आएगा, minus one into x minus three plus b क्या है माइनस फाइव, तो यहां पे मैंने लिखा minus five y minus y one तो प्लस थ्री हो जाएगा, और सी क्या है, plus six z minus one equal zero, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, minus x minus minus plus three minus five y और minus plus minus fifteen plus six z minus six equal zero, ठीक है। तो ये आएगा आपके पास minus x minus five y plus six z, okay, और पंद्रह और छः इक्कीस माइनस तीन अट्ठारह, माइनस के अट्ठारह इक्वल जीरो। या तो यहीं पे छोड़ दो या फिर आप ऐसा करो इनको ट्रांसफर कर दो, मतलब माइनस साइन कॉमन ले लो या फिर माइनस साइन से मल्टीप्लाई कर लो, ठीक है। तो क्या आएगा, x positive five y positive, लेकिन सिक्स जेड नेगेटिव हो जाएगा और एटीन भी पॉजिटिव हो जाएगा, इक्वल जीरो। ये कार्टेशियन फॉर्म में उस प्लेन का इक्वेशन आ गया। तो अब देखते हैं टेंथ का जो लास्ट थर्ड पार्ट है उसको। Find the vector equation of a plane passing through the point having position vector this, okay, passing point की पोजीशन वेक्टर आपको गिवन है, इसको मैं ऐसे डिनोट कर लेता हूं, ठीक है। तो वेक्टर ए क्या है आपके पास, two i cap plus j cap और प्लस के कैप। फिर क्या कह रहा है, एंड परपेंडिकुलर टू, और वो जो प्लेन है ना वो परपेंडिकुलर है किस पे, to the normal, sorry to the vector this, okay, यानी एन आपको डिफाइन करके इसने दे दिया। वेक्टर एन क्या है, four i cap minus two j cap plus three k cap. Also find the Cartesian form, यानी वेक्टर और कार्टेशियन आपको दोनों ही लिखने हैं, ठीक है। तो पहले मैं बात करता हूं वेक्टर फॉर्म की, ठीक है, उसके बाद करेंगे Cartesian form. Vector form, vector form क्या थी, वेक्टर फॉर्म में हमने पढ़ा था r minus a dot n equal zero वाला, तो वो लिखो r माइनस ए, इसका डॉट प्रोडक्ट वेक्टर एन के साथ और इक्वल जीरो। तो यहां पे वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो ए की और एन की। ए क्या है, two i cap plus j cap और प्लस के कैप, इसका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ, वेक्टर एन के साथ। तो यहां पे वेक्टर एन क्या है, four i cap minus two j cap plus three k cap equal zero. अब इसको सिंप्लीफाई कर लो, तो आर का इसके साथ डॉट प्रोडक्ट, देखो चाहो तो आप यहाँ पे छोड़ सकते हो, ठीक है, और अगर ना छोड़ो ना तो आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, उससे फायदा ये होगा कि कार्टेशियन फॉर्म कन्वर्ट होते टाइम नहीं लगेगा, ठीक है। आई जे के को एक्स वाई जेड से रिप्लेस कर देंगे, तो आप इनको सिंप्लीफाई कर लो। आर को मैं इसके साथ लिख रहा हूं डॉट लगा के, r dot four i cap minus two j cap और प्लस थ्री के कैप अब इसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट करेंगे, ठीक है, तो एक स्केलर क्वांटिटी आएगी और वो क्या आएगी, फोर टू जा एट माइनस टू वन जा टू और प्लस थ्री वन जा थ्री इक्वल जीरो, ठीक है, यानी r dot four i cap plus two j cap plus three k cap, और ये कितना आएगा, छह प्लस तीन नौ माइनस नाइन, ठीक है, इधर आएगा तो प्लस नाइन इक्वल नाइन। ये वेक्टर फॉर्म में हमने लाइन का इक्वेशन लिख दिया, ठीक है। अब बात करें कार्टेशियन फॉर्म की, तो कार्टेशियन फॉर्म में इक्वेशन क्या आएगा, यहां पे r को हटाना है और ये जो आई जे के है इनकी जगह एक्स वाई जेड अप्लाई करना है, मतलब r को x i plus y j plus z k से रिप्लेस करना है, ठीक है। उसका इसके साथ डॉट प्रोडक्ट करोगे तो क्या आएगा, four x plus two y plus three z equal nine. ये किसका इक्वेशन आ गया, उस प्लेन का कार्टेशियन इक्वेशन आ गया। ओके, सॉरी एक करेक्शन करना, यहाँ पे माइनस टू था ना, मैंने बाई मिस्टेक प्लस लिख दिया, इसको आप माइनस करना, ठीक है, और यहाँ भी प्लस की बजाय माइनस साइन आएगा, ये आपको करेक्शन करना है। तो अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर 11 को। The position vectors of two points, दो पॉइंट ए और बी, उनके पोजीशन वेक्टर आपको गिवन है, ठीक है। Find the vector equation of plane, plane का वेक्टर इक्वेशन फाइंड करना है थ्रो बी, जो बी से पास हो रहा है, ठीक है। अब पासिंग पॉइंट आपके पास बी, उसके पोजीशन वेक्टर हैं, ठीक है, तो उसको मैं ए से डिनोट कर लेता हूं, वेक्टर ए, ठीक है। बी से पास हो रहा है ना, तो बी के पोजीशन वेक्टर आपको देखिए वन माइनस टू और माइनस फोर वाले, तो क्या लिखूं मैं, i minus two j cap और माइनस फोर के कैप, ठीक है। और क्या चाहिए वेक्टर के लिए, आपको r minus a dot n करना होता है, है ना, तो r तो एज इट इज लिखते हैं, a की वैल्यू है आपके पास, n की वैल्यू चाहिए, वेक्टर n, और वेक्टर n कैसे डिफाइन होगा वो आगे पढ़ो। और वो जो प्लेन है ना वो परपेंडिकुलर है किस पर, ए बी पर है, तो ए बी वेक्टर को आप डिफाइन कर लो, ए बी वेक्टर यानी बी के पोजीशन वेक्टर में से ए के पोजीशन वेक्टर को माइनस कर दो, ठीक है, तो बी वाले में से ए वाले को माइनस करो, तो one minus three minus two i cap minus two minus one minus three j cap minus four minus two minus six k cap, n vector भी आ गया, ठीक है। अब हम वेक्टर इक्वेशन लिख पाएंगे किसका, इस प्लेन का, ठीक है। Vector equation of, vector equation मतलब vector form of plane, of plane.
होता क्या है एक बार वो लिख लो, r minus a dot n equal zero, ठीक है, वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो, r माइनस ए, ए क्या है, I cap minus two J cap minus four K cap, इसका डॉट प्रोडक्ट किसके साथ, एन के साथ, माइनस टू आई कैप और minus three J cap minus six K cap equal zero. या तो आप यहां पे छोड़ दो तो भी गलत नहीं है, और सिंप्लीफाई कर दो तो उसकी तो बात ही अलग है। तो आर के साथ तो ये वेक्टर आएगा, R dot minus two I cap minus three J cap और minus six K cap, minus minus, इन दोनों का डॉट प्रोडक्ट करवाएंगे तो एक स्केलर क्वांटिटी आएगी, वो मैं यहां पे लिख रहा हूं, माइनस टू और प्लस थ्री टू जा सिक्स और प्लस ट्वेंटी फोर इक्वल जीरो, ठीक है। तो क्या है आपके पास, आर डॉट यहां से माइनस, चलो पहले इसको सोल्व कर लो, कितना आएगा चौबीस और छत्तीस माइनस दो अट्ठाईस, है ना, माइनस ट्वेंटी एट है, ये माइनस ट्वेंटी एट यहां से माइनस कॉमन ले लो तो सभी वैल्यू पॉजिटिव हो जाएंगी, ठीक है। तो क्या आएगा, two I cap plus three J cap plus six K cap, और यहां से माइनस हमने कॉमन लिया था तो प्लस ट्वेंटी एट इक्वल जीरो, ठीक है। ये वेक्टर फॉर्म में प्लेन का इक्वेशन हमने फाइंड कर लिया। तो अब देखते हैं आज के वीडियो का last question number 12, let n vector be a vector of magnitude two root three. Okay, vector n का मैग्नीट्यूड आपको गिवन है और वो कितना है, टू रूट थ्री यूनिट है, ठीक है। सच दैट इट मेक्स, ये जो एन वेक्टर है ना, ये इक्वल एक्यूट एंगल बना रहा है कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ। अब कोऑर्डिनेट एक्सिस के साथ इक्वल एंगल बना रहा है मतलब अल्फा बीटा गामा तीनों इक्वल है, इसका मतलब डायरेक्शन कोसाइन इक्वल है, ठीक है, यानी L equal M equal N, okay, ठीक है। तो अगर n का मैग्नीट्यूड आपको गिवन है, हो या ना हो उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। और यहां पे L M और N ये तीनों इक्वल है तो डायरेक्शन रेशो वो भी इक्वल आएंगे। क्यों आएंगे इक्वल, ये मैं रफली बता देता हूं, ठीक है। वैसे आपको डायरेक्ट लिखना है, हेंस अगर ऐसा है तो hence direction ratios of N क्या होंगे, वन कोमा वन कोमा वन, ठीक है। क्यों, अब ये मैं रफली यहां पे बता रहा हूं, ठीक है। तो देखो एल एम एन इक्वल है, है ना। एल क्या होता है, A upon root A square plus B square plus C square, ठीक है, किसके लिए? अगर आपको एन वेक्टर इस फॉर्मेट में दे रखा है A I cap plus B J cap plus C K cap, इस फॉर्मेट का अगर आपको एन दे रखा है, इसी फॉर्मेट का होगा, ठीक है, तो उस केस में एल एम एन अगर मैं एन वेक्टर के लिए फाइंड करना चाहूं तो यही तो आएंगे। एम क्या आएगा? B upon root A square plus B square plus C square, ठीक है, और एन क्या आएगा? C upon root A square plus B square plus C square, ठीक है, लेकिन ये तीनों इक्वल है तो इक्वल कर दिया मैंने। अगर इक्वल है तो ये कैंसिल अपॉन वाले, तो बचा क्या? A equal B equal C, और ए बी सी क्या है? डायरेक्शन रेशियोज ए बी सी, ठीक है, तो डायरेक्शन रेशियो इक्वल आ रहे हैं, है ना। अब ए बी सी चाहे कुछ भी हो लेकिन ये तीनों इक्वल है। सपोज 12 है तो 12 12 12, जब आप इनको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करके लिखोगे तो 1 1 1 ही तो आएगा, ठीक है, 12 से डिवाइड करोगे तो। तो ध्यान रखना जब भी एल एम एन इक्वल होते हैं तो उस वेक्टर के direction cosine, sorry direction cosine equal होते हैं तो डायरेक्शन रेशियोज क्या आएंगे? 1 कोमा 1 कोमा 1, ठीक है, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा है। तो डायरेक्शन रेशो अगर मेरे को मिल चुके हैं तो एन वेक्टर में डिफाइन कर पाऊंगा, ठीक है भाई। डायरेक्शन रेशो आ गए तो उन्हीं के आईजे के कंपोनेंट अप्लाई कर देंगे ना, ठीक है। तो क्या लिखें, नाउ एन वेक्टर आपको मिल चुका है, क्या? I cap plus J cap plus K cap, ठीक है। अच्छा, एन है आपके पास, और क्या चाहिए? एक पासिंग पॉइंट चाहिए, और वो पॉइंट इस, वो प्लेन इस पॉइंट से पास हो रहा है, और नॉर्मल क्या है? एन ही है, ठीक है, तो नॉर्मल आपको मिल गया, और पासिंग पॉइंट उसके पोजीशन वेक्टर में लिख लेता हूं, ठीक है, वेक्टर ए वो क्या है? I cap minus J cap plus two K cap, ठीक है। अब वेक्टर और कार्टेशियन दोनों फॉर्म इसको चाहिए, है ना, वेक्टर एंड कार्टेशियन। तो पहले मैं बात करता हूं वेक्टर फॉर्म ऑफ प्लेन की, ठीक है, तो यहां पे मैं लिख देता हूं वेक्टर फॉर्म। जो वेक्टर फॉर्म है वो थी क्या? R minus A dot N equal zero. तो यहां पे वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो, R minus A I minus J plus two K cap, ठीक है, और इसका डॉट प्रोडक्ट लेना है, किसके साथ लेना है डॉट प्रोडक्ट? एन के साथ। एन क्या है आपके पास? आई जे के, आई प्लस जे प्लस के और इक्वल जीरो, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करो तो वेक्टर फॉर्म आपको मिलेगी R dot I cap plus J cap plus K cap minus minus, अब इनको सोल्व करोगे तो वन माइनस वन खत्म कहानी, प्लस टू, लेकिन आगे माइनस है यानी ये माइनस टू आएगा यहाँ पे, तो इधर आएगा तो प्लस टू बन जाएगा, ठीक है। तो ये एक आंसर हो गया हमारा जो कि वेक्टर फॉर्म में आपको प्लेन का इक्वेशन मिला है, ठीक है। अब बात करें कार्टेशियन की, कार्टेशियन फॉर्म में क्या करना होगा आपको, आर को हटा दो और आई जे के के बदले एक्स वाई जेड अप्लाई कर दो। क्यों? क्योंकि आर वेक्टर जो है वो X I plus Y J plus Z K को रिप्रेजेंट कर रहा है यहाँ पे, ठीक है। तो क्या आएगा, उनका डॉट प्रोडक्ट इसके साथ लोगे तो X plus Y plus Z equal equal to, तो ये कार्टेशियन फॉर्म में उस प्लेन का इक्वेशन आ गया है।